पशिम मंगाल में 25 तारिको यानि के आज के दिन को AIMIM के नाशनल प्रेसिडेंट असद दिन वेसी की सभा होने वाली थी लेकिन वो सभा हुई नहीं हमारे साथ है पशिम मंगाल के AIMIM के अब्जरवर और पूर्व मेर हाइदराबाद माजिद हुसैन हम उनसे बाचीत करेंगे और जानना चाहेंगे कि ये सभा हुई क्यों नहीं सुर इसका जवाब तो मैं आपको नहीं देऊ सकूँगा कि किस बुनियात पे इन्होंने कैंसल किये क्योंकि इन्होंने कोई वज़ा नहीं बताई हमने दस दिन पहले पूरे प्रावर प्रोसीजर्स फॉलो करते हुए हमारे अप्लिकेशन्स हमने कंसर्ण एड़िस्टेश है कि हमें जो यहाँ पर समझने आ रहा है कि यहाँ पर सबकी सवाएं हो सकती है मैं अचकौ2 यहाँ उनको दिया था DC दिट्टी है जो पोलिस हैं याँ पर पोर्ट को दिया गया ट्राफिक प्लिस में जिसको पर्मिशन के लिए अप्लाई करना पड़ता है इसको Here लोगे भी दिया गाया और बाइस स्पीट पोस भी भेजा गया अंहों ने हमने रिपलाई नहीं आइड़ा दिया उन्होंने अग्राइक जुए श्पीट पुस्टाइब यहां नहीं आई तो इसी तरीखे से नुन्हों वक्त जाया कि आज जे पी नडड़ा बीजे पीके नाशनल्ड प्रेसिडेंट वह भी है यहाँ पे तो कहीं यह आईरॉनिक सा लगता है कि जेपी नड़ा का प्रोग्राम हो रहा है आपका नहीं हो रहा है अब जो दोस्त हैं वो एक दूसरे का प्रोग्राम करा रहे हैं और जो अवाम की बात करता है और जो अवाम की हख बात करता है उनके प्रोग्राम को रोका जा रहा है तो आप कहरे हो कि यहां पे त दोस्त है ہیں जब सबके प्रोग्राम्स हो रहे हैं और हमारे प्रोग्राम्स सब्सक्राइब करें हम पर इल्जामात लगाने वाले जब हमारी सभाळा को paling पर हमारी सभा को रोकते हैं और दूसरों को अलाओ करते हैं तो इसका मकसद और करेंगे बिलकुल आएंगे बराबर आएंगे और हो सका तो हम फोरण अविच्थ सहाब करकर फिर से उनका टाइम लेते हुए नेक्स वीक फिर हम एक और एक पब्लीक मीटिंग के लिए पर्मेशन अपलाइज करेंगे और फिर करेंगे कहां कौन से दिन और कहां आप करना चाहोगे वेसी साब का प्रोग्राम आपको मुस्पपवली एक 24 आवर्ड में आपको वक्त जगे और मुखाम आप लोग अपडेट किया जाए एक बहुत इंपॉर्टन सा सवाल जो आप से पूछना लाज़मी बनता है कि अबास को लेके बहुत चर्चा होता है अबास दीकी के घर गए वेसी साब अबास उसके बाद अबास दीकी ने ऐसा बयान दिया कि वो लेफ्ट कॉंग्रेस के लाइंस में हैं लेकिन लेफ्ट कॉंग्रेस जो है वो अबास दीकी को चाता है आपको नहीं चाता यह माज़रा क्या ह आप लोग अबासदीखी के साथ हो, अबासदीखी आपके साथ है या लेफ्ट कॉंग्रेस के साथ हो, यह हो क्या रहा है? अगर आप सिंप्लिफाई करें. अबासिदीखी साब ने कल के अपने बयान में ये कहाए कि जहां भी M.I.M. के अमीदवार रहेंगे वहां पे वो खुलकर M.I.M. का साथ देंगे हम यहां पे साफ तौर पे ये कह दें कि हम तो यहां पे अलेक्शन लड़ने आए हैं और अबासिदीखी साब के घर पर खुदा सौधी नवेशी साब गए थे उस पाक बारगार में जाकर बैट कर वहाँ पर ये ऐलान किया था कि हम अबासिदीखी साथ के पीछे चलेंगे और हम वही चीज अपने दिल में बिठाते हुए हम अबासिदीखी साथ पर पूरा इतिमाद है हमारा अबासिदीखी आपके साथ है? बिलकुल है जो भी बातशीत हो रही है वह अबासिदीखी साथ हो रही है जबी भी आपके सामें जैसा भी clarity आगी आपके सामें रखा जाए अबासिदीखी के साथ आप alliance कर सकते हो लेकिन त्रिनो मूल के साथ आप लोग क्या कुछ alliance करने की कोशिश कर रहे हो या फिर कुछ इरादे हैं आप कितने मूल के साथ? हमारे दरवाजे हर उश पॉलिटिकल पार्टी के लिए खुले हैं जो बीजेपी को रोकने का दिल में अजम रखता है और इरादा रखता है एक आखरी सवाल आप से कितने सीटों पर आप कैंडिडेट दोगे? हमारे यहाँ पर पुरा मुकमिल सर्वे हो चुका है और बहुत जल्दी खुद असवदीन अवेसी साब इन सीटों का और उनकी कैंडिडेट का एलान करेंगे हमारे साथ थे माजिद हुसेन साब जिन्होंने दावा किया है कि उनको परमिशन ना दीने के पीछे कहीं ना कहीं बीजेपी और त्रनमूल की दोस्ती का हाथ है क्यामरा परसन आलोक कुमारदास के साथ सुर्यागनी रोय आज तक कोल काता